तमिलनाडू के रामेश्वरम में चक्रवाती तूफान, बुरेवी के कारण, तटीक शेत्रों में हवाओं के साथ साथ समुद्र में लहरे भी तेज होने लगी हैं। भारत मौसम विभाग के मुताबिक बुरेवी गुरुवार रात या शुक्रवार सुबह तक दक्षणी तमिलनाडू के तट को पंबन या कन्या कुमारी के बीच से पार करेगा। केरल में चक्रवाद बुरेवी के शुक्रवार तक पहुचने की आशंका को देखते हुए राज में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। अधिकारियों ने स्तिथी से नेपटने के लिए 2000 से ज्यादा राहत शिविर खोल रखे हैं और 5 दिसंबर तक तटपर मचली पकड़ने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। पीएम मोदी ने बुधवार को मोकि मंतरी पिन्रई विजियन से बात की और उन्हें केंदर से हर संभव मदद का भरोसा दिया। विजियन ने कहा कि मौसम विज्ञान विभाग ने पूर्वानुमान जताया है कि तिर्वनंत पुरम, कुलम, पथनम थिट्टा, कोटायम, अलब पुझ्जा, इडुक्की और अरनाकुलम जिलो में 3 से 5 दिसंबर तक भारी बारिश और तेज हवाय चलेंगी। चक्रवात की तैयारियों को लेकर ग्रिह मंत्री अमित शाह ने भी तमिलनाडू और केरल के मुख्य मंत्रियों से बात की है।